नमस्कार प्रिय दर्शकों, आज हम इस वीडियो में 2023 के मई के महीने में सिंह राशि को क्या राशिफल मिलेगा इसके बारे में जानेंगे। सिंह राशि एक पुरुष और उग्र राशि है जिसका स्वामी सूर्य है। इस राशि के जातकों का दृष्टिकोण काफी स्पष्ट होता है और इसी के कारण वो अपने फैसले काफी तेजी से लेते हैं। सिंह राशि वाले अपनी प्रतिबद्धता के लिए जाने जाते हैं और वो इसी के अनुसार सारा फैसला लेते हैं। ये लोग अपने काम को लेकर और अपनी प्रतिबद्धता दिखाए और अपने सिद्धांतों को अनुसार काम करते हैं। इस राशि के जातकों के लिए यह महीना काफ़ी अच्छा और अनुकूल रहेगा, क्योंकि बृहस्पति नौवें घर में है और उसकी दृष्टि चंद्र राशि पर रहेगी। शनि सातवें घर में है और चंद्र राशि पर अपनी दृष्टि डाल रहे हैं, जिसके कारण आपको संबंधों में कुछ परेशानियां आ सकती है। सिंह राशि वालों के लिए इस ग्रह दशा से थोड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ सकता है। अगर मुख्य ग्रहों का सारांश निकाले और उसकी बात करें तो शनि ठीक स्थिति में नहीं है, लेकिन वही बृहस्पति के प्रभाव से आपको धन और शुभ कार्य जैसे विवाह आदि में काफ़ी फायदा होगा। हो सकता है कि आप कई नया बिजनेस भी शुरू करें और नई चीज़ों में निवेश करना आपके लिए फायदेमंद है। इसके अलावा नौवें घर में बृहस्पति के होने से आपको नई ऊंचाई मिलेगी, जैसे आपका प्रमोशन हो सकता है और आप अपने करियर में आगे बढ़ेंगे। केतु तीसरे घर में मौजूद है और लाभकारी बृहस्पति की दृष्टि भी उस पर पड़ रही है। इसी के प्रभाव से सिंह राशि वालों के लिए अध्यात्म के क्षेत्र में काफ़ी यात्राओं का योग बन रहा है। यह सभी यात्राएं सिंह राशि वालों के लिए अत्यंत लाभकारी साबित होगी। शुक्र एक लाभकारी ग्रह है और इस महीने शुक्र अनुकूल स्थिति में रहेगा, जिसके कारण जातकों को आत्म निर्माण करने का अवसर प्राप्त होगा और इसका फल स्वरूप आप अपने करियर में काफ़ी आगे जा सकते हैं। इस राशि के बारे में पूर्ण महीना अलग अलग चीज़ों में क्या कुछ होने वाला है, इसके बारे में विस्तार से सुने। जानिए इस महीने आपका जीवन कैसा रहेगा, आपका परिवार, व्यवसायिक जीवन, स्वास्थ्य, प्रेम संबंध में क्या कुछ होगा। कार्य क्षेत्र, अगर करियर की बात करें तो सिंह राशि के जातकों को यह करियर और नौकरी दोनों में काफ़ी लाभकारी स्थिति रहेगी, क्योंकि बृहस्पति नौवें घर में है और उनकी दृष्टि चंद्र राशि पर पड़ रही है। कार्य का गुरु माना जाने वाला शनि सातवें घर में है और उनकी दृष्टि चंद्र राशि पर पड़ रही है। इसके प्रभाव से जातकों को करियर में कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है। आपको अपने साथ काम करने वाले लोगों से भी कुछ परेशानियों हो सकती है और हो सकता है कि आपके दफ्तर में वरिष्ठ अधिकारी से आपको कुछ चुनौतियों का सामना करना पड़े। इस राशि के लोगों के लिए एक चीज कारगर साबित होगी कि वे अपने करियर को व्यवसायिक ढंग से प्लान करें, जिससे आगे चलकर उन्हें उन्नति मिलेगी और इसी रास्ते से उन्हें संतुष्टि भी मिलेगी। लाभकारी ग्रह बृहस्पति नवे घर में होंगे और उसकी दृष्टि चंद्र राशि पर रहेगी। इस महीने इसके प्रभाव से इस राशि के जातकों को करियर में सफलता मिलेगी। बृहस्पति की अनुकूल दशा के चलते जातकों को सभी परिणाम अपने हक में मिलते रहेंगे। चंद्र राशि पर बृहस्पति की दृष्टि के प्रभाव से जातकों को सुरक्षा मिलेगी और इसके प्रभाव से आपको अपने निर्णय ठोस तरीके से लेने में सक्षम रहेंगे। बृहस्पति का गोचर जातकों के लिए काफ़ी काफ़ी लाभदायक हो सकता है। खास तौर पर वो लोग जो बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए इस महीने में काफ़ी सारे फायदे हैं। जो लोग एक से ज़्यादा बिजनेस कर रहे हैं या ऐसा करने की योजना बना रहे हैं, उनके लिए यह अत्यंत लाभकारी समय है। आर्थिक जीवन बृहस्पति के नौवें घर में होने से और चंद्र राशि पर उसकी दृष्टि पड़ने से पैसे कमाने में नए और बेहतर तरीके मिलेंगे। इसके साथ दूसरे घर के स्वामी के रूप में बुध नौवें घर में ताकतवर सूर्य के साथ होंगे और इसी के मदद से पैसे कमाने में नए अवसर मिलेंगे। हालाँकि सातवें घर में शनि के होने से जातकों को बड़े खर्चों को पूरी करने में कुछ परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। अक्सर शनि की ऐसी स्थिति में से जातकों को जल्दबाजी में फैसला लेने से बचना होगा और इसी के कारण साथ ज़्यादा खर्चों की संभावना है। वहीं नौवें घर में बृहस्पति की मौजूदगी से जातकों को पैसे कमाने की आरामदायक स्थिति रहेगी। आपके पास ज़्यादा धन कमाने की स्थिति पैदा होगी और वो सहजता से इसी के पर आएगी। जो जातक बिजनेस कर रहे हैं, उनके लिए इस महीने बड़े धन लाभ कमाने की काफ़ी संभावना है। इसी के साथ आप अपने प्रतिद्वंदी से भी अच्छा तरह से मुकाबला कर पाएंगे। आप बिजनेस को लेकर नई योजना बनाने में सफल होंगे और ये सभी योजनाएं आपके लिए काफ़ी लाभकारी साबित होगी।
स्वास्थ्य, इस महीने बृहस्पति के नौवें घर में होने और साथ ही चंद्र राशि पर दृष्टि पड़ने से सिंह राशि के सभी जातकों को शरीर में बिल्कुल फिट रहेंगे। सिंह राशि के जातकों को इस महीने अधिक ऊर्जा और ताकत से रहेंगे और इसी के प्रभाव से जातकों को स्थिरता हासिल करने में भी मदद मिलेगी। इन्हीं के साथ शनि सातवें घर में है और चंद्र राशि पर उनकी दृष्टि पड़ेगी, जिसके कारण थोड़ी छोटी मोटी सेहत को लेकर जीवन साथी पर पैसे खर्च हो सकते हैं। नौवें घर में बृहस्पति और चंद्र राशि में उसके प्रभाव के फलस्वरूप सिंह राशि के जातकों को इस महीने प्रेम संबंधों में शादीशुदा जीवन में काफ़ी सफलता मिलेगी। प्रेम का ग्रह माने जाने वाला शुक्र इस महीने सिंह राशि वालों के लिए अनुकूल स्थिति में रहेगा। जो लोग प्रेम संबंधों में हैं उनके लिए और उनके साथियों के लिए यह महीना लाभकारी होगा। सिंह राशि वालों के लिए प्रेम के संबंधों में यह महीना काफ़ी अच्छा रहेगा और अपने मन चाहे साथी के साथ शादी भी कर सकते हैं। कुल मिलाकर यह महीना प्रेम के लिहाज से जातकों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। जो जातक शादी की योजना बना रहे हैं वो सफल होंगे और जो वैवाहिक जीवन में है उन्हें रिश्ते और बेहतर होंगे और वो अपने संबंधों को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे। पारिवारिक जीवन, सिंह राशि के जातकों को इस माह अच्छे परिणाम मिलेंगे क्योंकि ग्रह दशा उनके लिए अनुकूल रहेगी। लाभकारी बृहस्पति नौवें घर में है। सिंह राशि का स्वामी सूर्य दसवें घर में है और दूसरे घर के स्वामी के रूप में बुध नौवें घर में है। ये सारी ग्रह दशा लाभकारी होगी और इसी के प्रभाव से सिंह राशि वालों के लिए यह सुखमय समय है। लेकिन इसी के साथ ही शनि सातवें घर में है, जिसका प्रभाव परिवार पर थोड़ा पड़ सकता है। अहंकार की वजह से परेशानियां आ सकती है, लेकिन नौवें घर में लाभकारी बृहस्पति के असर से इन सारी दिक्कतों का आसानी से निदान हो जाएगा। उपाय के तौर पर प्रतिदिन प्रातःकाल को सूर्य की पूजा करें। प्रतिदिन आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें। प्रतिदिन 108 बार ओम भास्कराय नमः का जाप करें। रविवार को विकलांगों को भोजन कराएं। पर यह सब उपाय आपके चंद्र राशि पर आधारित है।